प्यारे बच्चों, Defence Research and Development Organisation, जिसे शॉर्ट में हम DRDO के नाम पे जानते हैं और भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है, उसमें बहुत बड़े लेवल पर भर्तियां होने जा रही हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पॉलीटेक्निक डिप्लोमा किए हुए छात्र छात्राओं के लिए बहुत मौके हैं, यानी काफ़ी संख्या में पद हैं। इसी तरह से ITI के छात्र छात्राओं के लिए भी काफ़ी संख्या में पद हैं। तो बच्चों, हम दूसरे शब्दों में कहें तो हम कह सकते हैं कि DRDO को ज्वाइन करके देश सेवा का एक सुनहरा अवसर हमारे सामने है। तो बच्चों, ये जो DRDO में एंट्री टेस्ट हो रहा है, जो CEPTAM के अंतर्गत होता है, वो इसमें ऑर्गेनाइज होने जा रहा है। तो आइए हम एक एक करके polytechnicdiploma और ITI के लिए पूरी विस्तृत जानकारी हासिल कर लेते हैं कि कौन कौन से पद हैं, क्या लेवल है। तो बच्चों, अगर polytechnicdiploma की हम बात करें, उसमें BSc के छात्रों को भी मौका मिलेगा। तो जो पोस्ट का नाम है वो है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट B, यानी शॉर्ट में इसको कहेंगे STA B। Total जो वैकेंसीज हैं यानी पदों की संख्या है वो 1075 यानी 1075। जो पे लेवल रहेगा 7th पे मैट्रिक्स में लेवल 6 है और ये 35,400 से प्रारंभ होकर 1,12,400 तक जाता है। इसके साथ में ये बेसिक पे होता है, इसके साथ में आपको अलाउंसेज और दूसरे जो बेनिफिट हैं वो मिलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नियमानुसार। तो बच्चों, इसमें अगर हम एसेंशियल क्वालिफिकेशन यानी जो अनिवार्य अर्हता है, शैक्षिक अर्हता, वो अगर देखें तो बैचलर्स डिग्री इन साइंस में यानी BSc वगैरह हो साइंस में, या फिर देखिए लिखा है डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर साइंस और allied subjects recognised by AICTE in the following discipline. यानी कि सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, यदि किसी ने डिप्लोमा किया है इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी या फिर कंप्यूटर साइंस में या उससे संबंधित विषयों में AICTE से मान्यता प्राप्त है, तो वो निम्नलिखित डिसिप्लिन में वो इसमें पात्र है, अप्लाई कर सकता है। जैसे ऑटोमोबाइल, केमिकल आपका हो गया, civil, computer science, electrical and electronics, electrical electronics and instrumentation, electronics और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन और electronics, telecommunication, instrumentation, mechanical, metallurgy engineering, agriculture, ये बॉटनी, केमिस्ट्री, लाइब्रेरी साइंस, इसमें BSc वाले भी इसको करते हैं, बॉटनी से BSc, chemistry से उसमें सब सब्जेक्ट होता है, मैथमेटिक्स हो गया, MLT, photography, physics, printing technology, psychology, textile आपका हो गया, जूलॉजी। तो ये बच्चों ये ब्रांचेज हैं। तो इसमें जो डिप्लोमा, polytechnicdiploma के छात्र छात्राएं हैं वो इन सभी ब्रांच के छात्र छात्राएं उसमें पात्र हैं। इसके साथ साथ में यदि इन विषयों से संबंधित किसी ने बैचलर्स डिग्री किया है साइंस में तो वो भी पात्र है। तो निश्चित तौर पर जो पॉलिटेक्निक के छात्र हैं उनको काफ़ी बड़ी संख्या में मौके मिलने वाले हैं। एज की यदि हम बात करें तो 18 से 28 साल होना चाहिए। इसके साथ साथ में जो SC, ST, OBC या फिर PWD इस तरीके के जो कैटेगरी हैं उनको जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नियमों के अनुसार ऊपरी सीमा में जो छूट मिलती है वो मिलेगी। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन यानी किस तरीके से उसमें एंट्री मिलेगी, उसमें दो बच्चों एग्जाम होंगे, टीयर 1 और टीयर 2।
टीयर 1 जो होगा CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, वो स्क्रीनिंग टेस्ट होगा टीयर 1, यानी पहले स्क्रीनिंग किया जाएगा पहले फेज में, टीयर 1 जिसको हम कहेंगे। दूसरा जो टीयर 2 है वो भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका, लेकिन वो सिलेक्शन टेस्ट होगा, यानी उसके आधार पर फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो पहले बच्चों polytechnicdiploma का यदि कोई छात्र अप्लाई करता है या B.Sc का कोई छात्र अप्लाई करता है तो पहले उनके लिए स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ये टीयर 1 उसका नाम है। जब उसमें से स्क्रीनिंग छटनी हो जाएगी तो वो टीयर 2 पर जाएंगे, वो भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जिसको हम सिलेक्शन टेस्ट कहेंगे, यानी उसमें जो क्वालिफाई कर जाएगा वो सेलेक्ट हो जाएगा। अब बच्चों इसी तरीके से हम बात कर लेते हैं ITI वाले छात्र छात्राओं के लिए। तो इसमें टेक्नीशियन ए के नाम से पोस्ट है, टेक ए जिसको हम कहेंगे। वैकेंसीज यदि हम देखें पदों की संख्या तो लगभग 826 है। पे मैट्रिक्स लेवल 2 रहेगा, 19,009 से प्रारंभ होकर के 63,200 तक जाएगा 7th पे मैट्रिक्स में। इसके साथ साथ में अदर अलाउंसेज बेनिफिट मिलेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नियमानुसार। इसमें 10th पास होना चाहिए, उसके साथ में ITI या फिर किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से NTC या NAC जो इस तरीके के सर्टिफिकेट कोर्स या होते हैं तो वो अगर किए हुए हों तो वो सभी पात्र हैं। तो ITI यदि किसी ने किया है तो जैसे ऑटोमोबाइल से बुक बाइंडर हो गया, carpenter, CNC operator, COPA, draughtsman mechanical में, DTP operator, electrician, electronics fitter, grinder, machinist, mechanic diesel, millwright mechanic, motor mechanic, painter, photographer, refrigeration and AC, sheet metal worker, turner, welder, इतने सारे ये जो ट्रेड्स हैं इन छात्र छात्राओं को मौके मिलेंगे इसमें टेक्नीशियन ए के लिए। एज 18 से 28 साल होना चाहिए। ऊपरी जो एज की सीमा है उसमें SC, ST, OBC, SM या PWD के जो स्टूडेंट्स रहेंगे, अभ्यर्थी रहेंगे, उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अनुसार छूट रहेगी। स्कीम ऑफ एग्जाम इसमें भी टीयर 1 टीयर 2 है, तो टीयर 1 में सिलेक्शन होगा, इसमें बच्चों स्क्रीनिंग नहीं है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा जिसमें सिलेक्शन हो जाएगा। और टीयर 2 में उनका ट्रेड या स्किल का टेस्ट किया जाएगा, यानी प्रैक्टिकली उनसे हो सकता है करवा करके देखा जाए कि इनके अंदर स्किल है कि नहीं है। तो ये इसमें ITI के लिए इनका नियम है, इसको ये लोग फॉलो करेंगे। अब बच्चों ये आपको जो अभी DRDO ने है ये सारी जानकारी इसको रिलीज़ कर दिया है ऑफिशियली। और लेकिन विस्तृत जानकारी मान लीजिए चाहिए, सपोज करिए कोई स्टूडेंट्स polytechnicdiploma का जानना चाहे कि सिलेबस में क्या क्या आएगा, या उसमें टेक्निकल आएगा या नॉन टेक्निकल भी रहेगा, कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने घंटे का समय रहेगा, या जो पद मिलना है उनका कार्य क्या क्या है, कहाँ पोस्टिंग होगी, इस तरीके की और भी विस्तृत जानकारी हो सकता है मन में आ रही हो, तो इन सभी सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या जो रोजगार समाचार आता है 3 से 9 सितंबर वाला, 3 से 9 सितंबर 2022 के बीच वाला, उसमें आप देख लीजिए, डिटेल में सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और जो ऑनलाइन जो परीक्षा ये जो ऑनलाइन फॉर्म है, आवेदन करने की जो तिथि है DRDO entry test के लिए, वो 3 सितंबर 2022 सुबह 10 बजे से प्रारंभ हो जाएगा। तो आपको तैयार रहना है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह आप रेडी कर लीजिए, विज्ञापन आपको जो मेन मेन जो जानकारी थी, की पॉइंट्स थे, वो मैंने आपको बता दिया। और 3 सितंबर से आप मान के चल लीजिए कि प्रारंभ हो जाएगा और 23 सितंबर तक वो आवेदन के लिए जो वेबसाइट है या पोर्टल है वो खुली रहेगी। तो आपको समय रहते ही आवेदन अपना कर लेना है एंड लास्ट मोमेंट के लिए नहीं बैठना है। तो ये थी बच्चों महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ जो जो मेन जानकारी आपको चाहिए ब्रांच से संबंधित, जो नंबर ऑफ पोस्ट हैं, जो तिथियाँ हैं, वो आप समझ गए होंगे, कौन कौन से इसमें ट्रेड्स हैं और ITI और इसके लिए पॉलीटेक्निक डिप्लोमा के लिए क्या चांसेस हैं, BSc किए हुए जो छात्र छात्राएं हैं उनके लिए क्या चांसेस हैं, आप समझ गए होंगे। तो बच्चों जब डिटेल जो विज्ञापन है या एडवर्टीजमेंट है जब आएगा तो हम एक बार फिर से मैं वीडियो बना करके आपको डिटेल में समझा दूंगा। इसके बाद भी यदि आपके मन में कोई जिज्ञासाएँ हैं, कोई प्रश्न है, तो आप उसमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, मैं उनको समाधानित करने का प्रयास करूंगा। तो बच्चों उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह के उपयोगी वीडियो के साथ जुड़े रहिए चैनल के साथ। नेक्स्ट टाइम आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।